रुबीन और अभिनों का 14 डिस का होम कुरिंटेन फाइनली 14 दिनों के बाद घर से बाहर हसीन वादियों में नेकली रुबीना जी हाँ पॉपलर टिवी स्टार रुबीना दिलाइग और उनके हस्बेंड अबनों शुकला हाल ही में मुंबई से पहुचेते शमला बाई रोड और वहाँ पहुचते ही उन्हें कर दिया गया था होम कॉरिंटेन और इस बात कर जिक्र खुद रुबीना ने किया है अपने सोशल हैंडल पर अपने एक लंबे चोड़े पोस्ट में जहां रुबीना ने सभी राजे सरकार की प्रशनसा की है खास कर हिमांचर प्रदेश की सरकार की रुबीना ने राजे सरकार को एक बधाई पोस्ट करते वे लिखा कि मुझे इस बात पर गर्व है कि सभी राजे सरकार अपने नागरिकों को सेफ करने और उन्हें कोवीड-19 वारेश से बचाने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं स्पेशली मैं हिमांचर प्रदेश के अधिकारियों से बहुत प्रभावित हूँ जो कानून को लागू करने और उन पर अमल करने के लिए जीतोड कोशिश कर रहे हैं शिमला जाने के लिए इपास बनवाने के लिए मुझे पांच बार कोशिश करनी पड़ी हिमांचर की सिमाव में प्रवेश करने के बाद तीन चोक्या थी और जैसे ही हम हिमांचर की बॉर्डर में प्रवेश किये सब कुछ smoothly मैनेज होता गया रूबिना ने आगे लिखा हमारे आने के बारे में स्तानी पोलिस को पहले से ही इनफर्म कर दिया गया था और जिस दिन हम घर पहुचे हमें अपडेट करने के लिए हमें शिम्ला पोलिस अधिक्षक कार्याले से एक फोन आया अगले दिन दो पुलिस और एक एंजियो कारकरता निरक्षण के लिए आए हमने नियमों का पालन किया और व्यक्तिकत रूप से हमारे होम कोरिंटाइन के बारे में अगले 14 दिनों के लिए स्थानी एंजियो को अपडेट करनी के लिए इंशोर किया और फाइनली स्थानी अधिकारियों ने दुबारा विजिट किया और हमारे टेंपरेचर की जाँच की और हमेर राहत दी. रुबिना ने अपने इस पूरी कहाने की बात बताते हुए एक पिक्स भी शेर किया है जिसमें उन्हें और उनके हस्बेंट को 14 दिन के लिए कॉरिंटीन रहने के लिए नोटिस दिया गया था. इस कॉरिंटीन के बाद रुबिना के चेरे पर खुशी देखते ही बनती है. रुबिना ने एक और वीडियो पोस्ट किया है जिसमें वो अपने होम कॉरिंटीन के बाद घर से बाहर निकल कर शिमला की हसीन वादियों का लुफ्ट उठाती नजर आ रही है. कुल मिलाकर, रुबिना और अभिनो इन दिनो शिमला के इस खुबसूरत वादियों को कर रहे हैं. Enjoy! कुल मिलाकर वादियों को कर रहे हैं.